और स्नाब डील के फाउंडर रोहिद बंसल ने जी बिजनस सखास बाचीत में कहा है कि कामपनी ने पिछले दो सालों में काफी विकास किया है और स्नाब डील की फंड रेस करने की फिलाल कोई योज़ना नहीं है exclusively.in के अधिगरेंट पर भी उन्होंने कुछ भी कहने से इंकार किया E-commerce इंडस्ट्री पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं स्नाब डील के फाउंडर मिस्टर रोहिद बंसाथ आपका स्वागत है जी बिजनस में सर्थ मेरा आपसे पहला सवाल यह है कि 2015 शुरू हो गया है पात साल हो गए है स्नाब डील को कैसा रहा है आपके लिए यह जर्नी बहुत ही एक्साइटिंग जर्नी है हमारे लिए हमारी कंपनी सिंस्टी स्टर्टेड इन 2010 बहुत ही ups and downs देखे हमने हमारी कंपनी ने बहुत ग्रो करा है अब हमारे साथ जब हमने मार्केट प्ले स्टर्ट किया था हमारा ओल्वेस विजन था कि हमें एक मिलियन मर्चेंट्स की लाइफ चेंज करनी है और उनको ऑनलाइन लेकर जाना है हम अल्रड़ी 100,000 तक पहुंच गया है हमने एक लाइक मर्चेंट्स को ऑनलाइन ले जा चुके हैं और बहुत एकसाइटेड है हम जैसे जैसे आप साल पूरे कर रहे हैं वैसे वैसे एकॉमर्स इंडस्ट्री भी ग्रो होता जा रहा है तो आप कॉम्पिटिशन कैसे देख रहे हैं दूसरे मेजर प्लेयर्स के से पाइस की बहुत अलग है हमारा फोकस हमशे यही रहा है कि अपने कॉम्पिशिन से ज़ावे अपने कस्टमर्स पे फोकस किया जाये और हमें लगता है कि अगर हम अपने कस्टमर्स के लिए ऑपने क Zacسمus के लिए चीज़ कर रहे हैं और अपने merchant को अपक्तिने उंके इनके अच्छी हमने यह जो भी निवस्पेपर में लिखा गया है वो सब रूमर है हमने कुछ भी एक्सेप्ट है डिकलाइन नहीं किया है सो बड़ I think given the nature of our industry and our company doing so well we obviously keep getting reached out by investors but at the right time we will we will choose like we've always chosen who's the right partner to work with अभी ऐसा कुछ नहीं है सो इसलिए मैं कुछ कॉमेंट नहीं कर पहूंगा इसलिए एक और मेरा आपसे सवाल था की there are also talks कि आप exclusively इनको भी acquire करने की सोच रहे हैं तो क्या यह talks सही है again यह सिफ talks है तो अभी I cannot confirm anything or comment on anything like that जी बहुत बहुत शुक्रिया सजी बिजनेस के साथ जुने के लिए thank you so much चले इसी के साथ रुखे के थोड़ सी देर के लिए आप देखते रिजी दूस नमस्कार